नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। काफ़ी बच्चों का मैसेज, उनके फ़ोन कॉल्स मेरे पास आ रहे हैं कि सर ये कुछ ही दिन बचे हैं RIMC के, हम क्या करें, हम कैसे प्रिपरेशन करें, हम कौन से बुक रिफ़र करें, ये टॉपिक है सर, सर्कल के क्वेश्चंस नहीं आ रहे सर, आप प्रॉपर्टीज समझा देंगे, ओके। इस तरीके के बच्चों की क्वेरीज आ रही हैं, सर प्रोबेबिलिटी में क्या करें, ओके। तो बच्चे बड़े कंफ्यूज हैं इस Last-Moment में। तो मैं बच्चों को स्पेसिफिकली आज के वीडियो में बताना चाहता हूं कि आपको इस Last-Moment में क्या करना चाहिए, कैसी प्रिपरेशन करनी चाहिए, ओके। तो चलिए सीधा मुद्दे पे आते हैं और मैं सबसे पहले बात करूंगा मैथ्स के साथ, ओके। तो क्या है ना बेटा, देखिए मैथ्स में आपने जितना भी प्रिपेयर कर लिया है, जितने भी टॉपिक्स प्रिपेयर कर लिए हैं, अब वो समय है कि जब आपको मैक्सिमम मॉक पेपर्स ही सॉल्व करने चाहिए, क्योंकि मॉक पेपर सॉल्व करके होगा क्या, एक तो आपका जो टाइम मैनेजमेंट है वो अच्छे से होगा और एक कॉन्फिडेंस आपको आएगा, क्योंकि और आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाओगे on the day of your exam, okay. और जो भी टाइमिंग्स है, जो रियल टाइमिंग्स है उसके अकॉर्डिंगली, जैसे साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक आपका मैथ्स का पेपर होता है मॉर्निंग में, तो मॉर्निंग में आप मैथ्स का पेपर उसी टाइमिंग में सॉल्व करें, ओके। तो आपने मॉक मॉक पेपर सॉल्व करने हैं या लास्ट सेवन ईयर्स आपके जो पास पेपर्स हैं आप उनको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा आप आर डी शर्मा के भी क्वेश्चंस कर सकते हैं अगर टाइम आपको परमिट करता है। वैसे तो समय कम है, लेकिन आर डी शर्मा भी आप प्रेफर कर सकते हैं क्लास एट्थ की। उसके अलावा कुछ बच्चे मुझसे पूछ रहे थे सर जैसे हमारा profit and loss topic clear नहीं है, हमारा मेंसुरेशन क्लियर नहीं है, तो वैसे तो मैं बच्चों से बोलता हूँ कि आप अवॉइड करें जो टॉपिक्स क्लियर नहीं है। अभी वो समय है जो टॉपिक्स आपके ऑलरेडी क्लियर हैं आप उनको कंसोलिडेट करें, उनको और अच्छे से रिवाइज करें। लेकिन फिर भी मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि खुद से तो ना करें आप कोई नया टॉपिक। हाँ, आप हमारे यूट्यूब वीडियोस के थ्रू आप कोई भी नया टॉपिक पढ़ सकते हैं, ओके। वो आपका कम टाइम कंज्यूम करेगा और आपको अच्छे से समझ में भी आएगा। और एक चीज़ और मैं आपको रिकमेंड करूँगा, वो है हमारा ऑनलाइन कोर्स, ठीक है। मैं अपना ऑनलाइन कोर्स प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, don't think I am promoting, क्योंकि देखिए लेकिन होता क्या है ना, ऑनलाइन कोर्स में सिस्टमेटिकली चीज़ें दी होती हैं, ओके। तो आप वहाँ से अगर Last-Moment में वो सिस्टमेटिक वीडियोस भी देखते हो तो आपका एक रिवीजन बहुत अच्छे से हो सकता है, ओके। अगर एक हफ्ता भी बचा हुआ है तो ऑनलाइन कोर्स काफ़ी बेनिफिशियल आप लोगों के लिए हो सकता है, ओके। अच्छा, बात करते हैं इंग्लिश की, ठीक है। तो मैथ्स में मैंने क्या बोला, मैथ्स में आपसे मैंने क्या बोला, मैथ्स में मैंने आपसे बोला सिर्फ मॉक पेपर्स करें और आर डी शर्मा से रिफर आप कुछ क्वेश्चंस कर सकते हैं टॉपिक वाइज, या आप यूट्यूब में जैसे मेंसुरेशन आपको नहीं आता आप यूट्यूब में वीडियोस देख लीजिए Defence Officers Academy के, या आप ऑनलाइन कोर्स रिफर करेंगे तो आपको ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिस्टमेटिक वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी, ओके। और इसमें अभी ऑफर भी चल रहा है, ठीक है, तो आप अभी इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। लास्ट में नंबर शेयर करूंगा तो वहाँ पर आप इसके बारे में ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं। इंग्लिश में आप क्या करेंगे, देखिए इंग्लिश में अगेन क्योंकि स्ट्रैटेजी हमारी इंग्लिश में पहले ग्रामर सेक्शन की होती है, तो इंग्लिश में भी आप क्या करें, कोई भी रेफरेंस बुक है ना आपके पास, कोई भी रेफरेंस बुक है ना, उसमें जो स्टैटिक वाला पोर्शन है, जो वोकेबलरी वाला पोर्शन है, ठीक है, जैसे सिनोनिम्स हो गया, एंटोनिम्स हो गया, ओके, ईडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, ओके, ये चीज़ें आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि क्या है ना, इसको थोड़ा सा मेमोराइज करना पड़ता है, ओके, तो ये देखना ज़रूरी है। उसके अलावा ईडियम वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, ठीक है, ये सारी चीज़ें देखनी ज़रूरी है। उसके अलावा फ्रेजल वर्ब्स हैं, ओके, तो ये मैं चाहता हूँ कि बच्चे सभी चीज़ें एक बार अच्छे से रिवाइज कर लें, लास्ट मोमेंट में इसको रिवाइज करें। और, और जो ग्रामर के सारे इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, ठीक है, ग्रामर के रूल्स, क्योंकि ये चीज़ें बच्चे भूल जाते हैं ना, ग्रामर के रूल्स मतलब सर जैसे टेंसेज हो गया, एक्टिव पैसिव के रूल्स हो गए, कुछ कॉम्प्लिकेटेड केसेस हैं, direct indirect, transformation of sentences, तो वहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स आपको मालूम होने चाहिए, तो वो आप ज़रूर रिवाइज करें लास्ट मोमेंट में। फ्लैश कार्ड्स भी बना सकते हैं आप, ठीक है, उस तरीके से आप उसको बहुत अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। एक छोटी सी डायरी टाइप की होती है वो, जिसमें आप अपने जो इम्पोर्टेंट नोट्स हैं वो आप बना सकते हैं। जीके में क्या करें सर, जीके के लिए कैसे करें लास्ट मोमेंट में रिवीजन? देखिए जीके में जो भी नोट्स हैं वो आपके लिए बेहतर रहेंगे, ठीक है, ओके। और साथ में जो भी आपके पास करंट अफेयर्स हैं, ओके, अगर आपके पास नहीं है तो आप Defence Officers Academy से अवेल कर सकते हैं। हम कटिंग एज नाम से आपको करंट अफेयर्स देते हैं, ठीक है, ओके। आप इसके थ्रू आप हमारा जो करंट अफेयर्स है उसको आप अवेल कर सकते हैं। लेकिन जीके में भी मैं यही कहना चाहूँगा कि इस लास्ट मोमेंट में जो भी आपके पास रेफरेंस बुक है उसको आप बार बार रिवाइज करें, ओके। कुछ एक्स्ट्रा देखने की ज़रूरत नहीं है। डेफिनेटली करंट अफेयर्स आते हैं तो करंट अफेयर्स के कटिंग, क्योंकि ये सारी चीज़ें क्या है, मेमोराइज करने वाली है, ओके, ये आपको याद रहनी चाहिए on the day of exam. GK के पेपर में अच्छी बात यह है कि चार ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, तो आप इजीली क्लिक कर पाते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा, ओके। तो और साथ में साथ फिर से मैं वही चीज़ कहूँगा, again I am not promoting it, but online course आपकी बहुत मदद कर सकता है। और ऑनलाइन कोर्स के साथ तो हम कटिंग एज कॉम्प्लीमेंट्री दे ही रहे हैं। इवन इंग्लिश के सेक्शन में भी मैं आपसे बोलना चाह रहा हूँ, ये सारे idioms and phrases and vocabulary वाला पार्ट आप ऑनलाइन कोर्स से हमारे रिफर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको इस लास्ट मोमेंट में भी देखने को मिलेगा, ओके। तो जीके में भी जो भी स्टैटिक पोर्शन के नोट्स आपने बनाए हैं या जो भी करंट अफेयर्स के नोट्स बनाए हैं, याद रखना जीके में स्टैटिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके, स्टैटिक पोर्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप रिवाइज करें अच्छे से, ओके। तो यही लास्ट मोमेंट की आपकी क्या होनी चाहिए, आ, मैं एडवाइस करूंगा कि इसी तरीके से आपकी प्रिपरेशन होनी चाहिए, ओके। जीके के मॉक पेपर्स करने की ज़रूरत नहीं है, एक घंटे का समय मिलता है आपको, तो आ, आप आराम से जीके का पेपर कर लेते हैं। There are total 75 questions. हाँ, इंग्लिश के भी फिर से आप मॉक पेपर्स लगाएं, ठीक है, इंग्लिश में भी आप मॉक पेपर्स लगाएं। इसमें भी वही कहूँगा, अगर कोई टॉपिक क्लियर नहीं है, जैसे रूल्स एंड रेगुलेशन टेंसेस का नहीं है, तो यूट्यूब में वीडियो ज़रूर देखें। टेंसेस के ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, उसी से रिलेटेड एक्टिव पैसिव भी है, वहाँ से क्या हो जाएगा, रिविजन भी हो जाएगा देखते देखते।
दो तीन घंटे के वीडियोज़ हैं, वो आप देख लेंगे तो आपका इंपॉर्टेंट रूल सारे ही रिवाइज हो जाएंगे। ओके, तो बहुत बेहतर तरीका है रिवीजन का कि आप वीडियो फॉर्मेट में देखें, अदरवाइज ऑनलाइन कोर्स तो आपके लिए है ही। ओके, सो आई होप कि बच्चों पे ये क्लैरिटी आ गई होगी कि उनको Last-Moment में करना क्या है। ठीक है, कोई नई बुक रिफर नहीं करनी, कोई नए टॉपिक्स नहीं पढ़ने। हाँ, अगर आप यूट्यूब वीडियोस के थ्रू कर रहे हैं, ऑनलाइन कोर्स के थ्रू कर रहे हैं तो ठीक है, वो वहाँ पर मुझे मालूम है कि आप वीडियोस देखेंगे, ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं होगा और आप चीज़ों को समझ सकते हैं। दो तीन एग्जाम्पल, सिंपल क्वेश्चंस आ गए एग्जाम में तो आप परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन मेरी एडवाइस यही रहेगी कि इस Last-Moment में जो पोर्शंस आपके ऑलरेडी अच्छे हैं उनको और कंसोलिडेट करें, उनको और अच्छे से रिवाइज करें, ताकि अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आ जाएं तो आप उन्हें बिल्कुल भी ना छोड़ें। ओके, ऑल द बेस्ट कहना चाहूँगा लास्ट में सभी बच्चों को। कंफ्यूज, नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको लगता है फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे ना व्हाट्सएप कर सकते हैं। बच्चों के काफ़ी आ रहे हैं। अभी अभी मैंने एक बच्ची ने मुझसे सर्कल से रिलेटेड पूछा था, सर सर्कल्स और उसकी प्रॉपर्टीज से रिलेटेड मैं क्या पढ़ूँ, तो मैंने उसको अभी एक वॉइस नोट भेजा। इस तरीके से आप भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं वॉइस नोट भेज के जो भी मुझे लगेगा परफेक्ट आंसर या सोल्यूशन होना चाहिए वो मैं आपको दे दूंगा। ठीक है, तो ये हमारे नंबर्स हैं। अगर आपको ऑनलाइन कोर्स के बारे में भी पता करना है तो आप यहीं से संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम में हम हमसे ज़रूर जुड़ें because you get all the important PDFs there. Facebook, Insta में हमें फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि वहाँ पर आपको एकेडमी के बारे में, एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है वीडियो फॉर्मेट में। ओके, और साथ ही साथ हमारी वेबसाइट है Defence Officers Academy dot in, यहाँ से भी आपको कुछ एग्जाम से रिलेटेड पीडीएफ्स मिल सकती है, like one word substitution, previous years के क्वेश्चन पेपर्स और कुछ स्टैटिक पोर्शन ऑफ जीके जो आपके एग्जाम में आपको आपके लिए काफ़ी मददगार रहने वाला है। Okay, so that's all for today. I hope आपको वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेशन लगा होगा और जो जो बच्चे थोड़ा सा हैरान परेशान हैं, जो बच्चे नर्वस हैं, I hope कि अब उनको थोड़ा सा अच्छा लगेगा। ओके, बी कॉन्फिडेंट, आपकी जो भी प्रिपरेशन है उसको थोड़ा सा कंसोलिडेट करें, डरने वाली कोई बात नहीं है। Give your best shot on the day of exam. Okay, आपको उस दिन अच्छा खेलना, मैं चाहता हूँ कि बच्चे जब एग्जाम देकर आए तो कॉन्फिडेंटली बाहर आएंगे, ठीक है मैंने अच्छा परफॉर्म किया। Okay, this what I want. बाकी जो रिजल्ट है लिव it to God, जैसा भी होगा, आपने अच्छा परफॉर्म किया होगा तो अच्छा ही रिजल्ट आएगा आपका। ठीक है, इसी नोट के साथ आज के सेशन को मैं यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। Bye bye, all the best. जय।